Hello, welcome to Academylance. बच्चों, आपने कई बार सुना होगा कि जो पढ़ेगा वही topper बनेगा, बट ऐसा नहीं होता है। कई बार कई बार क्या होता है कि भाई हम मेहनत तो करते हैं, पढ़ाई तो करते हैं, बट उसका जो आउटपुट होता है, जो रिजल्ट होता है, वो उतना नहीं आता है जितना हमने सोचा होता है। अब ऐसा क्यों नहीं होता है, क्या उसके पीछे क्या रीजंस होते हैं, क्या कारण होते हैं, वो समझना बहुत ज़्यादा आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है। देखो, एक चीज़ आप ये समझो कि भाई एक व्यक्ति होता है जो क्या बहुत हार्ड वर्क करता है, बहुत मेहनत करता है, लेकिन रिजल्ट नहीं निकाल पाता है। वही एक व्यक्ति होता है जो क्या है, हार्ड वर्क नहीं करता है, लेकिन फिर भी रिजल्ट निकाल लेता है। तो बेटा आज का जो ज़माना है वो हार्ड वर्क के साथ में जो स्मार्ट वर्क करता है वो आगे क्या बढ़ जाता है। तो हार्ड वर्क आप करो बट उसको एक स्मार्ट अप्रोच के साथ करो, तो फिर आप लाइफ में क्या काफ़ी आगे बढ़ जाओगे। तो hard work with smart approach, ये चीज़ आपको क्या ध्यान रखनी है। अब आप सोच रहे होगे कि भाई ये चीज़ कैसे समझ सकते हैं कि हार्ड वर्क को स्मार्ट अप्रोच के साथ करूं, तो मैं आपको देखो एक कहानी सुनाता हूं, उस कहानी से आप क्या चीज़ों को आसानी से कनेक्ट कर पाओगे। जैसे मैं आपसे बात करता हूं कहानी की, जैसे एक हुआ कंपटीशन, उस कंपटीशन में क्या हुआ, एक राजा था, उस राजा ने दो मजदूरों से कहा कि जो लकड़ी ज़्यादा काटेगा उसको मैं इनाम दूंगा, जो व्यक्ति लकड़ी ज़्यादा काटेगा मैं उसको इनाम दूंगा। तो राजा ने दो मजदूरों से ये चीज़ कही। अब दोनों मजदूरों ने क्या किया, सुबह से लेके शाम तक लकड़ी काटना क्या शुरू किया। सुबह से शाम तक लकड़ी काटना दोनों शुरू किया, लेकिन एक मजदूर की लकड़ी क्या ज़्यादा कट गई और एक मजदूर की लकड़ी क्या कम कट गई। अब बात यहाँ पर यह आती है कि भाई ऐसा क्यों हुआ, यहाँ पर ऐसा क्यों हुआ, वो समझने के लिए हमको जाना होगा स्टोरी के अंदर। तो देखो, जो पहला मजदूर था उसने क्या किया, उसने कहा यार राजा इनाम देगा तो काफ़ी अच्छा होगा, मज़ा आएगा। तो उसने क्या दिन भर लगा रहा, काटा काट काटा काट काटा काट, उसने कुल्हाड़ी ली और काटना शुरू कर दिया, काटता ही रहा काटता ही रहा, वो बिल्कुल भी नहीं रुका, उसने बिल्कुल भी रेस्ट नहीं लिया, बिल्कुल काटता रहा काटता रहा, पसीने से लथपथ हो गया और काटता ही रहा। और लास्ट में उसी की लकड़ी क्या कम कटी, उसको बहुत ख़राब लगा। लेकिन उसी जगह जो दूसरा मजदूर था उसने क्या किया, उसने लकड़ी काटी। लकड़ी काटने के बाद वो क्या करता था, जो कुल्हाड़ी थी उसके पास उसकी धार को पैना करता था, फिर उसके बाद दोबारा फिर लकड़ी काटता था, फिर कुछ देर बाद क्या फिर धार पैनी करता था। तो वो क्या करता था, धार को पैनी करता था। धार पैनी करने से क्या होता था, धार पैनी करने से लकड़ी क्या जल्दी और आसानी से कट जाती थी। लेकिन वही जो ये पहला मजदूर था ये धार पैनी नहीं करता था, ये कल काटा काट काटा काट लगा रहा दिन भर, और इसकी लकड़ी की वजह से क्या कम कटी। तो जो दूसरा मजदूर था जिसने धार को पैना करा, फिर काटा, फिर धार पैनी करी, फिर काटा, तो दूसरे वाले मजदूर की क्या है लकड़ी ज़्यादा कट गई और दूसरे वाले मजदूर को क्या है इनाम में राजा ने एक राशि दी।
अब यहाँ पर बात यह आती है कि भाई धार तो पैनी हो गई, तो इससे हम क्या करेंगे एग्जाम में। तो एग्जाम में आपके सीखने लायक बात यह है कि जैसे आपने मान लो कोई भी स्टडी किया हुआ किसी भी सब्जेक्ट की, आपने कुछ भी पढ़ा हुआ है। अब देखो आप ये सोचो जो आपने पढ़ा हुआ है उसको आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, कैसे चीज़ों को समझाएंगे, ये आपको सोचना है। अब भाई जैसे आपको पता है कि भाई आंसर कौन चेक करेगा, टीचर चेक करेगा। अब टीचर को ही तो रिप्रेजेंट करना है आपको। टीचर को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या-क्या आप कर सकते हो, ये सोचना आपके लिए क्या बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखो आंसर को रिप्रेजेंट करने के लिए आप क्या-क्या कर सकते हो। अरे आप ब्लॉक डायग्राम बना सकते हो, आप फिगर बना सकते हो, आप एग्जाम्पल दे सकते हो, आप फॉर्मूला दे सकते हो। तो भाई चीज़ों को तो आप ही समझाओगे ना, चीज़ों को तो आप ही रिप्रेजेंट करोगे ना। तो जैसा आपका रिप्रेजेंटेशन होगा वैसे तो आपको मार्क्स मिलेंगे। अब देखो आप पढ़ाई करते हो, काफ़ी बच्चे क्या करते हैं, पढ़ने के लिए बैठ गए और कॉन्टिन्यूस पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं। तो बेटा कॉन्टिन्यूस कैसे आप पढ़ लोगे? भाई आप एक इंसान हो, आप एक इंसान हो, आप मशीन नहीं हो, आपको भी ब्रेक की ज़रूरत है। अगर आप ब्रेक नहीं लोगे तो फिर क्या होगा, आपकी जो बॉडी होगी उससे आप वर्क तो कर रहे होंगे लेकिन उसका जो एफिशिएंसी होगा वो क्या है, कम हो जाएगा। मतलब जो रिजल्ट है वो आप उतना नहीं निकाल पाएंगे। इसलिए देखो आपने कई बार सुना होगा अपने पेरेंट्स के द्वारा या अपने टीचर्स के द्वारा कि बेटा सुबह उठकर पढ़ा करो। ये कई बार आपने सुना होगा, सुबह उठकर पढ़ा करो। ऐसा क्यों कहते हैं, इसका क्या रीजन होता है? देखो सुबह पढ़कर इसलिए कहते हैं क्योंकि जब कोई व्यक्ति सुबह उठता है तो पहली चीज़ तो क्या है, आसपास क्या शांति रहती है, और दूसरी चीज़ क्या होता है कि जो माइंड होता है वो क्या है, फ्रेश होता है, और सुबह क्या ठंडी हवा चल रही होती है तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो जो एटमॉस्फेयर होता है वो आपके क्या है, अनुकूल होता है, आपके फेवर में होता है। तो इसलिए कहा जाता है कि भाई सुबह उठकर पढ़ो, सुबह उठकर पढ़ना क्या ज़्यादा अच्छा रहता है, तो ये चीज़ कही जाती है। बट आज आपको पता है कि भाई लाइफ स्टाइल ऐसी हो गई है कि भाई मॉर्निंग में शायद ही कुछ ही बच्चे पढ़ते हों। आजकल क्या है कि भाई लेट नाइट तक लोग स्टडी करते हैं और लेट मॉर्निंग तक क्या सोते हैं। तो जो भी अब लाइफ स्टाइल हो गई है जिसके लिए चेंज करना पॉसिबल है, मॉर्निंग में पढ़ना वो मॉर्निंग में पढ़ सकता है, जिसके लिए इवनिंग पढ़ना पॉसिबल है वो इवनिंग में पढ़े, जिसके लिए नाइट में पढ़ना पॉसिबल है उसके नाइट में पढ़े। लेकिन आपको ये समझना होगा जो भी आप स्टडी कर रहे हैं उसको एक टाइम इंटरवल के साथ कीजिए। फॉर एग्जाम्पल आपने कहा सोचा कि मैं जो है वन आवर फिजिक्स पढ़ूंगा, तो आपने क्या किया, वन आवर फिजिक्स पढ़ लिया। आफ्टर that थोड़ा ब्रेक दीजिए, टेन मिनट का या फिफ्टीन मिनट का। फिर आप क्या है उसका दूसरा सब्जेक्ट स्टार्ट करिए। आफ्टर that थोड़ा ब्रेक फिर से दीजिए, उसके बाद फिर से दूसरा सब्जेक्ट स्टार्ट कीजिए। तो जब आप ब्रेक दे के पढ़ोगे, ब्रेक दे के पढ़ोगे तो जो आपका जो माइंड है वो क्या थोड़ा फ्रेश रहेगा। और जब आपका थोड़ा माइंड फ्रेश रहेगा तो वहाँ से जो आपकी इफिशियंसी है, जो आपका आउटपुट है, वो क्या है अच्छा निकल के आएगा। और देखो जब तक आउटपुट नहीं आएगा तो मेहनत का कोई क्या मतलब नहीं रहता है। अब जैसे मान लो तुमने पूरी साल पढ़ा, तुम लगे रहे दिन भर, दिन भर पढ़ते रहे, दिन भर सब कुछ किया, स्कूल भी गए, कोचिंग भी गए, ट्यूशन भी पढ़ा, सब कुछ तुमने किया, यूट्यूब से ही पढ़ा, लेकिन उसके बाद अगर रिजल्ट नहीं आया तो भाई पेरेंट्स क्या कहेंगे, अरे पूरी साल बेवकूफ़ बनाता रहा, पूरी साल तुमने पढ़ा नहीं, ये तो कहेंगे पेरेंट्स। लेकिन अगर रिजल्ट लेके आओगे तो पेरेंट्स कहेंगे अरे बच्चा मेरा बहुत पढ़ता था, बहुत मेहनत करता था। तो देखो जो रिजल्ट होता है, रिजल्ट के बेसिस पर आपको क्या जज किया जाता है। अब देखो ऑब्वियस सी बात है कि भाई रिजल्ट अच्छा होना चाहिए, क्योंकि अगर आप मेहनत कर रहे हो, आप पढ़ रहे हो, तो कहीं ना कहीं रिजल्ट भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए, रिजल्ट भी आपका अच्छा चाहिए। तो एक वेल मैनर में, एक अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई को आगे कंटिन्यू करना है, ब्रेक देना है और चीज़ों के बारे में ये सोचना है कि हम क्या अलग कर सकते हैं, डिफरेंट क्या कर सकते हैं, क्या क्रिएटिव कर सकते हैं, जिससे जो हमारे आंसर्स हैं उनमें एक ऐसी बात आए जो अदर पर्सन के आंसर में वो बात ना हो। और देखो जितना आप डिफरेंट करोगे, जितना आप सोचोगे, वो आपके रिजल्ट में आपको वैसा ही रिस्पॉन्स दिखाई देगा। और देखो रिस्पॉन्स आपके हाथ में है, अब आपको सोचना है व्हाट यू शुड डू, तुमको क्या करना चाहिए। देखो बेटा लाइफ तुम्हारी है, तुमको कुछ अलग करना है तो अलग तुमको सोचना पड़ेगा। और बेटा 99% लाना बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि बच्चे ऑलरेडी लाते हैं। और आप, आप सोचो कि भाई आपका टारगेट क्या उस लेवल तक जाने का है कि नहीं, या आपका टारगेट है कि भाई सेवेंटी एट्टी भी आ गया तो भी मेरा ठीक है। तो वो आपको डिसाइड करना है कि भाई आप कहाँ तक, किस लेवल तक सेटिस्फाई हो। पॉसिबल सब कुछ है और लोग पॉसिबल करते हैं और पॉसिबल हो भी जाता है। और आपको ऑलरेडी मैंने बताया था पहले कि काफ़ी बच्चों ने कहा था कि भाई सेमेस्टर वन का पेपर क्या है, फिजिक्स का टफ आया था, लेकिन उस टफ पेपर में भी काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने चैनल से ही पढ़ाई करके 40 में से 37 तक मार्क्स स्कोर किए, 40 में से 39 तक स्कोर किए हुए हैं।
तो बेटा ये कैसे पॉसिबल हुआ है? पढ़ने से हुआ है ना। अगर बेटा पढ़ोगे तो डेफिनेटली रिस्पॉन्स अच्छे आएंगे। बस जमाना ध्यान रखिएगा, जमाना क्या है, hard work in smart approach. Hard work करें लेकिन स्मार्ट अप्रोच के साथ करें तो फिर पॉजिटिव रिजल्ट क्या निकाल पाओगे। और कोई भी कंफ्यूजन है तो नीचे comment बॉक्स है, comment बॉक्स में पूछे। और ऐसे वीडियोस के लिए चैनल आप सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन दबाएं और फिजिक्स की प्रिपरेशन के लिए प्लेलिस्ट में जाएं फिजिक्स सेमेस्टर 2, जहां पर आपको फिजिक्स के regarding theory, numerical, MCQ, hard questions, इन सभी के वीडियोस आपको फ्री में देखने को मिल जाएंगे। और सिविक्स के वीडियोस के लिए प्लेलिस्ट में जाइए HCG semester 2, यहाँ पर आपको फिजिक्स के ऑल थ्योरेटिकल वीडियोस मिल जाएंगे, जहाँ से आप अपनी प्रिपरेशन को बहुत अच्छे से कर सकते हैं। And thanks for watching our video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए शुक्रिया।